नमस्कार साथियों, होली स्पेशल की आज की हमारी क्लास हिंदी पर आधारित है और हिंदी पर होली स्पेशल में यह हमारी प्रथम क्लास है और होली स्पेशल के दौरान में हम हिंदी का एक क्विक रिवीजन करने की कोशिश करेंगे। देखिए, सबसे पहले मैंने आपको यह बताया था कि भाषा और भाषा का जो विकास है या भाषा का जो स्वरूप है वह तीन तरह से है। एक होता है भाषा का स्वरूप जिसमें सर्वप्रथम भाषा होती है मौखिक भाषा, ठीक है। इसके पश्चात भाषा में दूसरा स्वरूप जो होता है वह होता है भाषा का लिखित स्वरूप, और तीसरा जो स्वरूप होता है भाषा का वह होता है सांकेतिक भाषा का, ठीक है। तो भाषा के स्वरूप में तीन हमने देखा भाषा के स्वरूप को, जिसमें सर्वप्रथम है मौखिक, उसके पश्चात है लिखित और उसके पश्चात है क्या, सांकेतिक भाषा, ठीक है। भाषा का वह स्वरूप जिसमें हम अपने विचारों की अभिव्यक्ति, हम अपने विचारों की अभिव्यक्ति मौखिक स्वरूप में करते हैं। मतलब हम अपने विचार जब किसी व्यक्ति विशेष के समक्ष मौखिक स्वरूप में आदान प्रदान करते हैं या विनिमय करते हैं, ठीक है, तो भाषा के वो उस स्वरूप को कहा जाता है मौखिक भाषा। भाषा का वह स्वरूप जिसमें हम अपने विचारों का विनिमय लिखित चिन्हों के माध्यम या लिपियों के माध्यम से करते हैं उसे कहा जाता है लिखित भाषा। इसमें पत्र पत्रिकाएं, पाठ्य पुस्तक आदि को सम्मिलित किया जाता है। और भाषा का वह स्वरूप जिसमें हम हाव भाव के माध्यम से अपने विचारों की प्रस्तुति करते हैं उसे कहा जाता है सांकेतिक भाषा। फिर इसी क्रम में हमने देखा भाषा का विकास, ठीक है। तो भाषा के विकास में हमने देखा कि सर्वप्रथम जो मूल भाषा है वह क्या है, संस्कृत, ठीक है। संस्कृत के दो स्वरूप, एक था वैदिक और एक था लौकिक, ठीक है। तो हमने देखा कि संस्कृत जो है जिसमें वेद लिखे गए उसको कहा गया वैदिक भाषा या वैदिक संस्कृत, और जिसमें <coughs> उसी समय पर जो आम बोलचाल की भाषा थी उसे कहा गया लौकिक भाषा, ठीक है। या संस्कृत का वह स्वरूप जो उस समय आमजन के मध्य बोलचाल में प्रचलित था उसे कहा गया लौकिक भाषा, ठीक है। वैदिक भाषा की तुलना में लौकिक भाषा कुछ सरल थी, या हम यह कह सकते हैं कि वैदिक भाषा लौकिक भाषा की तुलना में कुछ कठिन प्रतीत होती थी, इसीलिए वह वेद की भाषा बनकर रह गई या वेदों तक ही सीमित होकर रह गई, ठीक है। आगे चलते हैं तो हम ये देखते हैं।
कि आगे चलकर हम यह देखते हैं कि लौकिक भाषा में ही हमें काफ़ी सारे परिवर्तन देखने को मिलते हैं। मतलब लौकिक जो है उसमें ही परिवर्तन होते हैं और लौकिक से एक भाषा बनती है जिसे कहा गया पाली भाषा। ठीक है, पाली भाषा के समय बौद्ध धर्म प्रचलित था या बौद्ध धर्म के जो प्राचीन ग्रंथ हैं आगम, उनकी रचना किसमें हुई? पाली भाषा में हुई। आगे हम चलते हैं तो पाली पाली के आगे विकसित होती है एक भाषा जिसे कहा गया, पाली के आगे विकसित होती है एक भाषा और जिसे कहा गया, जिसे कहा गया प्राकृत भाषा। ठीक है, प्राकृत भाषा। प्राकृत भाषा मतलब जिस समय जैन धर्म प्रचलन में था उस समय उस समय जो भाषा प्रचलन में थी वह थी प्राकृत भाषा। ठीक है, तो जैन धर्म के जो ग्रंथ हैं, जैन धर्म के जो ग्रंथ हैं उनकी रचना हुई है किसमें? प्राकृत भाषा में। ठीक है, जो बौद्ध धर्म है उनके ग्रंथों की रचना हुई है इसमें पाली भाषा में, और जो जैन धर्म है उसके ग्रंथ की रचना हुई है, उनके ग्रंथों की रचना हुई है, धार्मिक ग्रंथों की रचना प्राकृत भाषा में। और आगे चलते हैं तो प्राकृत भाषा टूटती है और प्राकृत भाषा टूट करके उसके कई सारे क्या होते हैं, अपभ्रंश होते हैं, और इन्हीं अपभ्रंश में एक अपभ्रंश होता है सौर सैनी अपभ्रंश। ठीक है, कौन सा अपभ्रंश? सौर सैनी अपभ्रंश। और सौर सैनी अपभ्रंश से विकसित हुई वर्तमान समय की हिंदी। ठीक है, तो हिंदी का एक यह क्या हुआ, विकास क्रम हुआ, जिसमें हमने ये देखा लौकिक, पहले हमने देखा संस्कृत, संस्कृत के दो स्वरूप जिसमें वैदिक और लौकिक। फिर उसके आगे क्या हुआ, पाली भाषा। पाली भाषा, पाली भाषा में रचना हुई बौद्ध धर्म के धार्मिक ग्रंथों की। ठीक है, आगे हम चले तो हमने देखा प्राकृत भाषा। जिस समय जैन धर्म प्रचलन में था उस समय जो भाषा थी वह थी प्राकृत भाषा। फिर आगे चले तो हुई क्या, अपभ्रंश भाषाएँ। अपभ्रंश में कई सारे अपभ्रंश हुए जिनमें एक अपभ्रंश था कौन सा, सौरसैनी अपभ्रंश, और जिससे जन्म हुआ किसका, हिंदी का। ठीक है, अब अगर हम बात करते हैं इसके आगे, अगर हम बात करते हैं तो बात करते हैं हम हिंदी के एक संवैधानिक संवैधानिक विकास क्रम की यात्रा की। ठीक है, तो हिंदी के संवैधानिक विकास क्रम में हिंदी भाषा के संबंध में संविधान में आठवीं अनुसूची।
आठवीं अनुसूची में हिंदी से या भाषा संबंधी प्रावधान दिए गए। ठीक है, इसी क्रम में हम देखते हैं संविधान के अनुच्छेद 343 से लेकर तीन सौ इक्यावन तक भाषा संबंधी प्रावधान हमें मिलते हैं। तो अनु, अनुसूची आठ और अनुच्छेद नंबर <coughs> अनुच्छेद नंबर 343 से तीन सौ इक्यावन तक हमें भाषा संबंधी प्रावधान मिलते हैं। जो आठवीं अनुसूची है, इसमें 22 भाषाओं को सम्मिलित किया गया है। मूल रूप से सम्मिलित की गई थी कितनी भाषाएँ? चौदह भाषाएँ। लेकिन विभिन्न संविधान संशोधनों के माध्यम से भाषाओं को जोड़ा गया और वर्तमान समय में आठवीं अनुसूची में है 22 भाषाएँ। ठीक है, आगे चलते हैं तो हम ये देखते हैं कि हिंदी जो है इसे मातृ हिंदी जो है इसे राजभाषा का दर्जा दिया गया। मतलब हिंदी हमारी राष्ट्रभाषा नहीं है, हिंदी हमारी राजभाषा है। सरकारी कार्य सरकारी कामकाज की या संसद संचालन में जो भाषा प्रयुक्त होती है वह भाषा होगी हिंदी, और इसकी लिपि जो होगी वह होगी देवनागरी लिपि। तो यहाँ पर हमें यह समझ लेना है अच्छे से कि हिंदी हमारी राष्ट्रभाषा नहीं है। ठीक है, संविधान संविधान के अंदर जो 22 भाषाओं को सम्मिलित किया गया है उन 22 भाषाओं को बिल्कुल समान दर्जा दिया गया है। इसी क्रम में कहा गया है हिंदी जो है वह राष्ट्रभाषा नहीं है, वह है राजभाषा, और हिंदी की जो लिपि है देवनागरी लिपि को राजभाषा के रूप में स्वीकृत किया गया है। आगे चलते हैं हम और हम यह देखते हैं कि भाषा के लिखने का जो तरीका होता है उसे कहा जाता है लिपि। ठीक है, मतलब भाषा लिखने का जो तरीका होता है उसे कहा जाता है लिपि, और हिंदी की जो लिपि है वह है देवनागरी लिपि। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं, <coughs> आगे चलते हैं और देखते हैं। अब देखो हम आगे देखते हैं, इतना जो चर्चा हुई हमारी वह हुई हिंदी भाषा के विकास क्रम पर। अब हम आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़कर हम देखते हैं वर्ण संरचना। ठीक है, वर्ण संरचना मतलब जो वर्ण किसी भी भाषा की सबसे सूक्ष्म इकाई है जिसके और अधिक टुकड़े नहीं किए जा सकते हैं। ठीक, किसी भाषा की या हिंदी भाषा की सबसे छोटी इकाई जिसे, जिसके और अधिक टुकड़े नहीं किए जा सकते हैं उसे कहा गया है वर्ण। ठीक है, वर्णों को दो भागों में बांटा गया है। एक, वर्णों को कहा गया है व्यंजन और इसी में दूसरा जो स्वरूप है उन्हें कहा गया है स्वर। मतलब वर्ण में व्यंजन है और स्वर है। अब व्यंजन की परिभाषा यह है कि ऐसे वर्ण जिनका उच्चारण करने में वायु <coughs> स्वतंत्र रूप से बाहर नहीं, मुख से स्वतंत्र रूप से बाहर नहीं निकलती है, उन्हें कहा जाता है व्यंजन। या हम ऐसे परिभाषित कर सकते हैं कि वो वर्ण ध्वनियाँ जिनके उच्चारण में हमें स्वरों की सहायता लेनी पड़ती है, वह कहलाती हैं व्यंजन। ठीक है? और ऐसी वर्ण ध्वनियाँ जो स्वतंत्र रूप से मुख से बाहर निकलती हैं, स्वतंत्र रूप से उच्चारित होती हैं, जिनके उच्चारण में हमें किसी के सहयोग की आवश्यकता, किसी अन्य वर्ण के सहयोग की आवश्यकता नहीं होती है, उन्हें कहा जाता है स्वर। ठीक है? अब व्यंजन की अगर हम बात करते हैं तो व्यंजनों में देखिए, अगर हम बात करते हैं व्यंजन की, तो व्यंजन जो है उन्हें कुछ भागों में परि विभाजित किया गया है। और व्यंजन में एक वर्ग जो है उसे कहा गया है अघोष और दूसरा जो है उसे कहा गया है सघोष। ठीक है? तो कुछ क्या है, अघोष व्यंजन है और कुछ है सघोष व्यंजन। ठीक, अघोष व्यंजनों की अगर बात करूं मैं तो प्रत्येक वर्ण का पहला और दूसरा, जिसमें जैसे का वर्ग को कर लेते हैं तो का और खा, अगर हम चा वर्ग को लेते हैं तो चा और छा, अगर हम टा वर्ग को लेते हैं तो टा और ठा, अगर हम ता वर्ग को लेते हैं तो ता और था, अगर हम पा वर्ग को लेते हैं तो पा और फा। मतलब पहला और दूसरा वर्ण, पहला और दूसरा वर्ण प्रत्येक वर्ग का क्या कहलाएगा, अघोष व्यंजन ध्वनियाँ कहलाएगा। ठीक है, इसी क्रम में जो तीसरा, मतलब हर एक वर्ण का तीसरा जो <coughs> तीसरा जो वर्ण है वह कहलाएगा सघोष व्यंजन ध्वनियाँ। जैसे कि अगर हम बात करते हैं गा, का वर्ग में अगर लेते हैं तो गा, घा और डा। ठीक है, चा वर्ग में अगर लेते हैं तो चा वर्ग में होगा जा, झा और या। अगर हम टा वर्ग में देखते हैं तो टा वर्ग में होगा डा, ढा और ना। अगर हम ता वर्ग में जाते हैं तो ता वर्ग में होगा दा, धा और ना। अगर हम पा वर्ग में जाते हैं तो पा वर्ग में होगा बा, भा और मा, ठीक है, ये क्या हो जाएँगे? ये हो जाएँगे सघोष व्यंजन ध्वनि, ठीक है। तो प्रत्येक वर्ण का पहला और दूसरा वर्ण क्या होगा? अघोष। और प्रत्येक वर्ण का तीसरा, चौथा और पांचवा वर्ण क्या हो जाएगा? सघोष व्यंजन ध्वनियाँ, ठीक है। अब सघोष जो है, तो सघोष की परिभाषा कुछ इस तरह से बताई गई है कि जिन ध्वनियों के उच्चारण में स्वर तंत्रियों में कंपन नहीं होता है वह कहलाते हैं सघोष। जिन व्यंजन ध्वनियों के उच्चारण करने पर स्वर तंत्री, स्वर तंत्रिका, स्वर तंत्री में कंपन नहीं होता है वह कहलाती हैं अघोष, वह कहलाती हैं अघोष। और ऐसे व्यंजन वर्ण जिनके उच्चारण में स्वर तंत्री में कंपन होता है वह कहलाते हैं सघोष व्यंजन ध्वनि या सघोष व्यंजन। प्रत्येक वर्ण का, प्रत्येक वर्ण का पहला और दूसरा वर्ण क्या होगा? अघोष। और प्रत्येक वर्ण का तीसरा, चौथा और पांचवा वर्ण, ठीक है, तीसरा, चौथा और पांचवा वर्ण क्या होगा? सघोष व्यंजन ध्वनियाँ होगी या सघोष व्यंजन कहलाएगा। आगे हम चलते हैं तो इसी क्रम में कहा गया है वर्णों, व्यंजनों को फिर से एक दूसरे अनुसार परिभाषित, एक दूसरी परिभाषा के अनुसार परिभाषित किया गया और कहा गया अल्प प्राण, अल्प प्राण और महाप्राण। मतलब जो <coughs> जो वायु है और वायु की मात्रा जो है, ठीक है, कम होने पर, अल्प होने पर ऐसे व्यंजनों के उच्चारण में जिनमें वायु की मात्रा कम प्रयुक्त होती है, कम प्रयोग होती है, उसे कहा, उन्हें कहा गया है अल्प प्राण, और जिनमें अधिक प्रयुक्त होती है उन्हें कहा गया है महाप्राण। तो प्रत्येक व्यंजन वर्ण का पहला, पहला, तीसरा और पांचवा वर्ण क्या होगा? अल्प प्राण। और दूसरा और चौथा वर्ण क्या होगा? महाप्राण। अगर हम बात करते हैं जैसे का वर्ग को लेकर के अगर हम समझ लेते हैं, का वर्ग को लेकर अगर हम समझते हैं तो देखिए का, इसके पश्चात में गा, इसके पश्चात में डा, ये क्या होगा? ये होगा अल्प प्राण। इसी तरह से बचे हुए जो दो हैं, क्या क्या? खा और साथ ही साथ में घा, ये क्या हो जाएँगे? ये हो जाएँगे महाप्राण। तो प्रत्येक व्यंजन वर्ण का पहला, तीसरा और पांचवा वर्ण क्या होगा? अल्प प्राण। और दूसरा और चौथा वर्ण क्या होगा? महाप्राण वर्ण। ठीक है, अब हम यह देखते हैं, अब हम यह देखते हैं कि जो चार, चार और चार वर्णों के संबंध में भी कुछ कहा गया है। जैसे अगर हम बात करते हैं या, रा, ला और बाकी, ठीक है? तो इन्हें इन्हें कहा गया है अंतःस्थ व्यंजन। ये माने गए हैं अंतःस्थ व्यंजन, ठीक है? और अगर हम बात करते हैं शा, सा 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 और सा और हाकी तो इन्हें कहा गया है ऊष्म व्यंजन। इसी क्रम में अगर हम देखते हैं और देखते हैं छा, त्रा, ज्ञा और श्रा तो इन्हें माना गया है संयुक्त व्यंजन, ठीक है? इन्हें माना गया है संयुक्त व्यंजन। और जो डा और ढा है, डा और ढा, इन्हें कहा गया है उत्क्षिप्त व्यंजन ध्वनियाँ, ठीक है? इन्हें कहा गया है उत्क्षिप्त व्यंजन ध्वनियाँ। तो ये क्या हुआ? ये एक तरह से व्यंजन वर्णों का वर्गीकरण हुआ। अब एक वर्गीकरण और हम देख लेते हैं, और जो वर्ण है का वर्ग, फिर चा वर्ग, ता वर्ग, पा वर्ग, <coughs> का वर्ग, चा वर्ग, ता वर्ग, सॉरी यहाँ पर का वर्ग, चा वर्ग, टा वर्ग, टा वर्ग, ता वर्ग, ता वर्ग और पा वर्ग, ठीक है। तो इन्हें जो का वर्ग की ध्वनियाँ होती हैं इन्हें कहा जाता है कंठ ध्वनियाँ। जो चा वर्ग है इसे कहा जाता है मूर्धन्य ध्वनियाँ। जो चा वर्ग है ये है मूर्धन्य ध्वनियाँ। जो ता टा वर्ग है इसे कहा जाता है तालव्य ध्वनियाँ। जो ता वर्ग है इसे कहा जाता है दंत ध्वनियाँ। जो पा वर्ग है इसे कहा जाता है ओष्ठ ध्वनियाँ। तो ये क्या हुआ? यह ध्वनियों के अनुसार भी क्या हुआ? वर्णों का, व्यंजन वर्णों का वर्गीकरण हुआ, ठीक है। का वर्ग इसे कंठ से उच्चारण करते हैं, चा वर्ग <clears throat> मूर्धा से, टा वर्ग तालु से, ता वर्ग ओ ता वर्ग दंत से, और पावर्ग का जो उच्चारण होता है वह होता है ओष्ठ व्यंजन, ओष्ठ के माध्यम से, ठीक है। अब हम यह देखते हैं, यह हुआ एक तरह से व्यंजन वर्णों का वर्गीकरण। अब इसी वर्णों के दूसरे वर्गीकरण में हम देखते हैं स्वरों का वर्गीकरण। तो स्वर की परिभाषा में हमें यह बताया गया है कि वो वर्ण ध्वनियाँ जिनके उच्चारण में वायु बिना किसी अवरोध के बाहर निकलती है मुख से बाहर निकलती है, उन्हें कहा जाता है स्वर ध्वनियाँ। स्वरों की संख्या मानी गई है ग्यारह, जिनमें आ, बड़ा आ, ई, बड़ी ई, आ, बड़ा आ, ई, बड़ी ई, उ, बड़ा उ और ऋषि। इसके पश्चात ए, ऐ, ओ और औ, इनको माना गया है हिंदी में स्वर। ठीक है, तो 11 क्या हो गए? 11 हो गए स्वर। अब इन 11 स्वरों का वर्गीकरण दो तरह से, एक एक हो जाते हैं इनमें से ह्रस्व स्वर, ठीक है, और दूसरे हो जाते हैं दीर्घ स्वर। मतलब ये हो गए, एक जो वर्गीकरण है वो है ह्रस्व स्वर का और दूसरा जो वर्गीकरण है वो है दीर्घ स्वरों का या दीर्घ स्वर का। तो 11 में से चार स्वरों को माना गया है ह्रस्व स्वर और सात स्वरों को माना गया है दीर्घ स्वर। ह्रस्व स्वरों को हम कह सकते हैं छोटे स्वर, लघु स्वर या एकमात्रिक स्वर। जो दीर्घ स्वर हैं इन्हें हम कह सकते हैं गुरु स्वर, द्विमात्रिक स्वर या बड़े स्वर। ठीक है, अब जो ह्रस्व स्वर हैं इनमें रखा गया है आ, ई, उ, आ, ई, उ और साथ ही साथ में ऋषि। ओके, तो ये क्या हो गया? ये हो गए ह्रस्व स्वर। अब बाकी बचे हुए, बाकी में क्या बचा? बड़ा आ, बड़ी ई, बड़ा उ और ए, ऐ, ओ और औ। ये ये सब मिलाकर के कितने हो जाते हैं? सात हो जाते हैं। तो इन्हें कहा गया है क्या? दीर्घ स्वर या द्विमात्रिक स्वर। ठीक है, तो इस तरह से क्या है स्वर और व्यंजनों का वर्गीकरण। हिंदी वर्णमाला जो है उसमें स्वर है और व्यंजन है, तो स्वरों का और व्यंजनों का वर्गीकरण कुछ इस तरह से। दो स्वर और दो और हैं स्वर, जिन्हें अम और अह, पर हिंदी में इन्हें स्वरों की स्वरों की श्रेणी में परिभाषित नहीं किया गया है। इन्हें संस्कृत में स्वर माना गया है। ये जो अंग और आहा, इसे कहा गया है अनुस्वर, अनुस्वार और आहा को कहा गया है विसर्ग। तो क्या होगा?
ये अंग और अहा, ये हो गए अनुस्वर और विसर्ग, ठीक है? और इन्हें कहा जाता है अयोग वाहक अयोग वाह स्वर, ठीक है? मतलब ये है हिंदी में अयोग वाह। तो हिंदी में दो अयोगवाह हैं, अयोगवाह दो हैं, अंग और आहा, ठीक है? तो एक बार मैं फिर क्विक रिवीजन करा देता हूं आपको। वर्ण संरचना, वर्ण संरचना में क्या है? व्यंजन है और स्वर है। वो वर्ण ध्वनियां जिनके उच्चारण में स्वरों की सहायता लेनी होती है उन्हें कहते हैं व्यंजन, और जिनके उच्चारण में किसी और वर्ण की सहायता नहीं लेती है, वायु मुख से स्वतंत्र रूप से बाहर निकलती है, उन्हें कहा गया है स्वर, ठीक है। व्यंजन जो है, व्यंजनों में एक वर्गीकरण है अघोष का और दूसरा है सघोष का। अघोष में पहला और दूसरा वर्ण जो है उसे माना गया है, प्रत्येक वर्ण का पहला और दूसरा उसे कहा गया है अघोष, तीसरा, चौथा और पांचवा उसे कहा गया है सघोष, ठीक है। अल्प प्राण की अगर हम बात करते हैं तो अल्प प्राण में पहला, दूसरा और पहला, तीसरा और पांचवा, ठीक है, पहला, तीसरा और पांचवा इसे कहा गया है अल्प प्राण। दूसरा और चौथा उसे कहा गया है महाप्राण व्यंजन ध्वनियां, ठीक है। या, रा, ला और वा को कहा गया है अंतःस्थ, शा, शा, शा और हा को कहा गया है ऊष्म, ये शक्कर का सा, ये षटकोण का सा, ये सरौते का सा और हा, इन्हें रखा गया है किसमें? ऊष्म व्यंजन ध्वनियों में। और <coughs> छा, त्रा, ज्ञा और श्रा को कहा गया है संयुक्त व्यंजन। ढा और डा को कहा गया है उत्क्षिप्त व्यंजन ध्वनियां, ठीक है। स्वर जो हैं इनको, इनकी संख्या 11 मानी गई है। इन्हें दो भेदों में बांटा गया है, एक है ह्रस्व और एक है दीर्घ। ह्रस्व स्वर जो है वो है चार, दीर्घ जो है वो है सात, ठीक है। ह्रस्व स्वरों में आ, ई, उ और ऋषि। दीर्घ स्वर में, दीर्घ स्वर में बड़ा आ, बड़ी ई, बड़ा उ, ए, ऐ, ओ और औ, ठीक है। अंग और आहा को माना गया है अयोग बाह, मतलब इन्हें हिंदी में स्वरों की श्रेणी में नहीं रखा गया है। तो याद रखना है अयोगवाह कितने हैं, अयोगवाह दो हैं। तो ये इस तरह से क्या है, वर्णमाला का एक संक्षिप्त परिचय है, ठीक है। अब देखिए इन्हीं वर्णों के मेल से, दो वर्णों के मेल से उत्पन्न जो विकार होता है वह होता है संधि। मतलब दो जो वर्ण हैं और उन वर्णों का परस्पर मेल करने से जो विकार उत्पन्न होता है उसे कहा जाता है संधि, ठीक है। अब यदि वर्णों में मैं ले लेता हूं किसको, स्वर को, या हम ले लेते हैं स्वर को, तो स्वर का स्वर से मेल करने पर जो विकार उत्पन्न होता है वह कहलाता है स्वर संधि।
ठीक है, तो संधि का एक भेद हुआ स्वर संधि। इसकी परिभाषा क्या हुई? स्वर का स्वर से मेल करने पर जो विकार उत्पन्न होता है वह कहलाता है स्वर संधि। दूसरा जो हुआ, अगर मैं कहूं व्यंजन का व्यंजन के साथ में या व्यंजन का स्वर के साथ में मेल करने पर जो विकार उत्पन्न होता है उसे कहते हैं व्यंजन संधि। ठीक है, क्या है परिभाषा? परिभाषा है व्यंजन संधि की कि व्यंजन संधि की परिभाषा में हम यह कह सकते हैं कि व्यंजन का व्यंजन से मेल करने पर जो विकार उत्पन्न होता है उसे कहते हैं व्यंजन संधि। या तो व्यंजन का व्यंजन के साथ या व्यंजन के व्यंजन का स्वर के साथ मेल करने पर जो विकार हुआ उसे कहा गया व्यंजन संधि। इसी क्रम में तीसरा है कि विसर्ग, मतलब ये जो दो इस तरह से चिन्ह होते हैं, दो बिंदु होते हैं, इन्हें परिभाषा दी गई है विसर्ग की। ये जो यहाँ पर है इसे कहा गया है विसर्ग। तो स्वर्ग, स्वर का विसर्ग का स्वर के साथ मेल होने पर, विसर्ग का व्यंजन के साथ मेल होने पर या विसर्ग का विसर्ग के साथ मेल होने पर जो विकार उत्पन्न होता है उसे कहते हैं विसर्ग संधि। अब स्वर संधि में जो भेद हैं वो है पाँच। ठीक है, स्वर संधि के अंदर पाँच तरह की संधियों की चर्चा की गई है और वो पाँच तरह की संधियों में देखिए, एक है दीर्घ स्वर संधि, ठीक है, दूसरा जो है <coughs> दूसरा जो है वह है दूसरे नंबर पर जो है <coughs> सॉरी दूसरे नंबर पर जो है वह है गुण स्वर संधि। तीसरे नंबर पर जो है वह है वृद्धि संधि और पाँचवें नंबर पर जो है यण संधि, सॉरी चौथे नंबर पर है यण संधि और पाँचवें नंबर पर है अयादि संधि। तो संधि के पाँच भेद हुए स्वर संधि में और स्वर संधि के पाँच भेद में एक हुआ दीर्घ स्वर संधि, ठीक है, दूसरा हुआ गुण स्वर संधि, तीसरा हुआ वृद्धि स्वर संधि, चौथा हुआ यण स्वर संधि और पांचवा हुआ अयादि स्वर संधि। ठीक है, तो संधि की परिभाषा में हमने देखा कि दो वर्णों का आपस में मेल होने पर जो विकार उत्पन्न होता है उसे कहा जाता है संधि। ठीक है, संधि में तीन संधियाँ हैं, एक है स्वर संधि, एक है व्यंजन संधि और एक है विसर्ग संधि।
फिर है स्वर संधि और स्वर संधि के पाँच भेद, दीर्घ स्वर संधि, गुण स्वर संधि, वृद्धि स्वर संधि, यण स्वर संधि और अयादि स्वर संधि। ठीक है, फिर व्यंजन और इसी तरह से क्या है, विसर्ग। ठीक, अब आगे हम ये देखते हैं और देखते हैं कि देखिए कुछ होते हैं जो शब्दांश होते हैं, है ना, कुछ शब्दांश मतलब शब्द के अंश जिनका स्वतंत्र रूप से कोई भी अर्थ नहीं होता, लेकिन अगर वो किसी एक शब्द के साथ जुड़ जाते हैं, मतलब यदि वो शब्द के पहले या पश्चात में जुड़ते हैं, ठीक है, और एक सार्थक अर्थ प्रदान करते हैं, एक सार्थक अर्थ क्या करें, प्रदान करते हैं। जैसे मैंने कहा कि वो शब्दांश जो कि किसी शब्द विशेष के पहले जुड़ जाते हैं या शब्द विशेष के पश्चात जुड़ते हैं और जिनका अपना कोई स्वतंत्र अर्थ नहीं होता है, सार्थक अर्थ नहीं होता है, लेकिन जो, लेकिन जब वो किसी शब्द के पहले या पश्चात जुड़ जाते हैं तो उसके अर्थ में एक सार्थकता प्रदान करते हैं या उसके अर्थ को विस्तृत कर देते हैं या एक नया शब्द प्रदान करते हैं। तो जो शब्द, जो शब्दांश किसी शब्द के पहले जुड़ते हैं और एक सार्थक शब्द प्रदान करते हैं, उन्हें कहा गया है, उन्हें कहते हैं उपसर्ग। और जो किसी शब्द के पीछे जुड़ करके एक सार्थक अर्थ प्रदान करते हैं, उन्हें कहा जाता है प्रत्यय। तो दो हमने शब्द रचनाएँ पढ़ी थी, किससे, उपसर्ग और प्रत्यय से। तो उपसर्ग की परिभाषा में है कि शब्द के आगे जुड़ करके, शब्द के आगे जुड़ करके कोई शब्दांश अगर, कोई शब्दांश अगर किसी शब्द के अर्थ को परिवर्तित करता है, विस्तृत करता है या नया अर्थ प्रदान करता है तो वो होता है उपसर्ग। इसी तरह पीछे जुड़ करके अगर वो शब्द के अर्थ को परिवर्तित करता है, विस्तृत करता है या नया शब्द प्रदान करता है तो उसे कहते हैं प्रत्यय। फिर हमने पढ़े शब्द भेद। शब्द भेद, तो शब्द भेद में, शब्द भेद की रचना में एक हुआ उत्पत्ति, उद्गम या इतिहास के आधार पर। उत्पत्ति, उद्गम या इतिहास के आधार पर यहाँ हमने देखे तत्सम, तत्सम, तद्भव।
देशज और विदेशज शब्द। ठीक है, तत्सम वह जो संस्कृत के मूल शब्द हैं उन्हें कहते हैं तत्सम, और आज भी वह अपने मूल स्वरूप में ही प्रयुक्त हो रहे हैं। मतलब ऐसे शब्द जिन्होंने हिंदी में जब उन्हें हिंदी ने जब उन्हें स्वीकार किया तो उसमें किसी तरह का कोई परिवर्तन नहीं किया, वह मूल रूप से संस्कृत के हैं और संस्कृत के जैसे ही हिंदी में प्रयोग हो रहे हैं। इस तरह के शब्दों को कहते हैं तत्सम। ऐसे संस्कृत शब्द जिन्होंने हिंदी में आकर के अपना स्वरूप परिवर्तन कर लिया, उन्हें कहा जाता है तद्भव शब्द। देशज शब्द और विदेशज शब्द। तो देशज में परिभाषा बताई गई है कि ऐसे शब्द जो क्षेत्रीय भाषा और बोलियों के कारण से उत्पन्न हुए, उन्हें कहा जाता है देशज शब्द। ऐसे शब्द जो कि विदेशी भाषाओं से हिंदी में सम्मिलित हो गए या हिंदी में आ गए, इन्हें कहा जाता है विदेशज शब्द। और दो भाषाओं से मिलकर बना एक शब्द, उसे कहा जाता है संकर शब्द। तो उत्पत्ति, उद्गम और इतिहास के आधार पर शब्द भेद जो होते हैं वो होते हैं पाँच तरह से। व्युत्पत्ति के आधार पर अगर हम बात करते हैं व्युत्पत्ति के आधार पर, तो व्युत्पत्ति के आधार पर शब्द रचना तीन तरह से। एक है रूढ़, दूसरा है <clears throat> यौगिक यौगिक और तीसरा है योग रूढ़। जिनके सार्थक टुकड़े नहीं किए जा सकते उन्हें कहा जाता है रूढ़। ठीक है, जिनके सार्थक टुकड़े किए जा सकते हैं उन्हें कहा जाता है यौगिक। और जो अपना अर्थ छोड़ करके कोई दूसरा ही अर्थ प्रस्तुत करे उसे कहा जाता है योग रूढ़ शब्द। ठीक है, फिर व्याकरण के आधार पर, व्याकरण के आधार पर हैं विकारी और अविकारी। विकारी और अविकारी, जिनमें लिंग, वचन, काल और कारक के अनुसार परिवर्तन हो वह कहलाते हैं विकारी। जिनमें लिंग, वचन, काल और कारक के अनुसार परिवर्तन ना हो वह कहलाते हैं अविकारी शब्द। इसी क्रम में चौथी जो शब्द रचना है उसमें हमने देखा सार्थक और निरर्थक, मतलब ऐसे शब्द जो कि सार्थक हैं और ऐसी शब्द रचना जो कि क्या है, निरर्थक होती है, जिसका कोई अर्थ नहीं होता। ठीक है, तब ऐसा शब्द जो एक सार्थक अर्थ प्रस्तुत करता है वह होती है सार्थक शब्द रचना, और जिसका कोई अर्थ नहीं होता है वह होती है निरर्थक शब्द रचना। ठीक है, फिर हमने देखा पांचवा नंबर, और एक है समानार्थी और विपरीत आर्थी शब्द। मतलब जो समान अर्थ प्रस्तुत करते हैं उन्हें कहा जा, कहा जाता है समानार्थी, और जो विपरीत अर्थ प्रस्तुत करते हैं उन्हें कहते हैं विपरीत अर्थी शब्द। तो यह एक छोटा सा परिचय हुआ किसके संबंध में, हिंदी के संबंध में। सबसे पहले हमने देखा भाषा के स्वरूपों को। भाषा के स्वरूप तीन तरह के, मौखिक, लिखित और सांकेतिक। भाषा का जो सर्वप्रथम स्वरूप हमने प्रयोग में लिया वह है मौखिक भाषा। मौखिक भाषा को ही हमने सर्वप्रथम प्रयोग में लिया, फिर उसके पश्चात लिखित भाषा, फिर उसके पश्चात सांकेतिक भाषा। संवैधानिक विकास में हमने देखा आठवीं अनुसूची में भाषा संबंधी प्रावधान है, अनुच्छेद 343 से तीन सौ इक्यावन तक भाषा संबंधी प्रावधान है। हिंदी को राजभाषा का दर्जा है और उसकी लिपि है देवनागरी। 22 भाषाओं को संविधान की आठवीं अनुसूची में सम्मिलित किया गया है। मूल रूप से कितनी भाषाएं थी? चौदह भाषाएं थी। फिर हमने देखी है वर्ण संरचना। वर्ण संरचना में देखा है व्यंजनों को और स्वरों को। व्यंजन के अंतर्गत एक भेद हमने देखा सघोष और अघोष, और दूसरा भेद हमने देखा अल्प प्राण और महाप्राण। इसी क्रम में हमने देखा अंतःस्थ, ऊष्म और संयुक्त और उत्क्षिप्त व्यंजन। ठीक है, फिर हमने स्वरों में देखा और स्वरों में देखा ह्रस्व और दीर्घ स्वर। फिर देखा अयोगवाह, अयोगवाह दो तरह की। संधि का एक संक्षिप्त हमने चर्चा की कि तीन तरह की संधियां हैं, स्वर, व्यंजन और विसर्ग। स्वर में दीर्घ स्वर संधि, गुण स्वर संधि, वृद्धि स्वर संधि, यण स्वर संधि और अयादि स्वर संधि। फिर हमने देखी एक शब्द रचना जो होती है उपसर्ग और प्रत्यय के माध्यम से। उपसर्ग वह होते हैं जिनका अपना कोई स्वयं का सार्थक अर्थ नहीं होता है, ठीक है, वह कहलाते हैं उपसर्ग। लेकिन जब वो किसी शब्द विशेष के साथ जुड़ जाते हैं तो एक सार्थक अर्थ प्रदान करते हैं। शब्द विशेष के पहले जुड़ करके सार्थक अर्थ प्रदान करते हैं। प्रत्यय, इनका भी अपना कोई अर्थ नहीं होता है, लेकिन जब वो किसी शब्द विशेष के पीछे जुड़ते हैं और एक सार्थक अर्थ प्रदान करते हैं तो वो कहलाते हैं प्रत्यय। ठीक है, फिर शब्द भेद देखे हमने। शब्द भेद में उत्पत्ति, उद्गम और इतिहास के आधार पर तत्सम, तद्भव, देशज, विदेशज और संकर। फिर व्युत्पत्ति के आधार पर रूढ़, यौगिक और योगरूढ़। फिर व्याकरण के आधार पर विकारी और अविकारी। फिर सार्थकता के आधार पर सार्थक और निरर्थक। फिर समानार्थी और विपरीत अर्थी शब्द। ठीक, धन्यवाद सभी के लिए। इतना मुझे लगता है कि रिवीजन क्लास में होली उत्सव की स्पेशल क्लास और उस स्पेशल क्लास की रिवीजन क्लास में ये इतना आपके लिए बहुत ही उपयोगी होगा। धन्यवाद सभी के लिए।